सुनीता पंकज से कहती, पंकज, आज ऑफ़िस से जल्दी घर आ जाना। वह क्या है ना, मेरी दोस्त निधि है ना, उसके यहाँ पाती है। तो उसने हम दोनों को बुलाया है और मैंने कह दिया है कि हम दोनों आएँगे। पंकज ने कहा, सुनीता, कहने से पहले एक बार मुझसे पूछ तो लेती, आज तो ऑफ़िस में बहुत काम है और मुझे नहीं रखता कि मैं जल्दी आ पाऊँगा। तो सुनीता कहती, क्या पंकज कहीं भी जाने की कहती हूँ तो तुम एक ही बात कह देते हो कि ऑफ़िस में ज़्यादा काम है। मैंने कह दिया तो कह दिया, आज हम दोनों जाएँगे तो जाएँगे और अब मुझे तुम्हारी कुछ भी बात नहीं सुननी, तो तुम ऑफ़िस से जल्दी आ जाना। पंकज कहता, ठीक है, कोशिश करता हूँ, कहकर पंकज वहाँ से चला जाता और सुनीता घर के कामों में लग जाती। सुनीता भी घर के सारे काम करती और सोचती, अरे मैं तो भूल ही गई, निधि के घर पायती में जाना है तो एक अच्छी सी गिफ्ट भी तो खरीदनी होगी। और वह अपने घर के पास रहने वाली भाभी को फ़ोन करती कि वह उसके साथ मार्केट चले। तब पास वाली भाभी कहती, सुनीता, मैं मार्केट नहीं जा सकती। तो सुनीता ने कहा, क्यों भाभी, आपने आज तक तो कभी भी मना नहीं किया, फिर आज क्यों मना कर रही हैं? तब पास वाली भाभी कहती, वो क्या है ना सुनीता, आजकल मेरी सास भी घर पर ही हैं और उनके होते हुए मार्केट जाना तो बहुत मुश्किल है। सुनीता ने कहा, क्यों भाभी? तब पास वाली भाभी ने कहा, सुनीता, यही सास ना बहुत ज़्यादा बेकार होती हैं, इनके होते हुए हम मार्केट क्या घर से बाहर कदम भी नहीं रख सकते। अभी मार्केट जाऊँगी तो सौ सवार करेंगी और यदि घर पर अकेला छोड़कर चली गई तो मेरी चीज़ें देखेंगी कि मैं क्या क्या खरीदती हूँ। मुझे तो अपनी सास से पूरा सामान छुपा कर रखना पड़ता है। मुझे तो पसंद भी नहीं कि मेरी सास मेरे पास रहने के लिए आए, लेकिन मेरे पतिदेव को तो न जाने अचानक से क्या हो गया, कर जाकर अचानक से सास को लेकर आ गए। मैंने कहा, क्यों लेकर आए हो? तो गुस्से में कहने लगे कि तुम्हारी माँ जब इस घर में रुक सकती हैं तो मेरी माँ क्यों नहीं रुक सकती? मेरी माँ यहाँ पर रहे तो मुझे क्या परेशानी होगी, लेकिन सास के रुकने से तो परेशानी होगी ना। तुम तो बहुत अच्छे से जानती होगी। मैंने तो अपने पति से कह दिया कि बहुत से बहुत दो दिन तक ही रुकेंगी और फिर जाकर वापस गाँव छोड़कर आओ। तुम्हें क्या बताऊँ सुनीता, मैं अपनी सास से कितनी परेशान हो गई हूँ। पूरा एक दिन नहीं हुआ और मैं तो इनसे परेशान हो गई। कहकर भाभी फ़ोन रख देती और सुनीता सोचती है, अच्छा है मैं तो अपनी सास से दूर रहती हूँ, वरना सास का होना सच में एक परेशानी होती है। अब क्या करूँ, अकेले ही मार्केट जाना होगा। सोचकर सुनीता अकेले ही मार्केट चली जाती और एक सुंदर सा गिफ्ट लेकर आ जाती। सुनीता गिफ्ट लेकर आ चुकी थी, लेकिन अभी तक पंकज ऑफिस से घर नहीं आया। सुनीता बार बार घड़ी की तरफ देख रही थी और अब तो चार से पूरे सात बज चुके थे, लेकिन पंकज अभी तक घर नहीं आए थे। सुनीता को बहुत गुस्सा आ रहा था। मैंने उनसे कहा था कि जल्दी घर आ जाना, लेकिन इन्हें तो हमेशा अपने काम की ही पड़ी रहती है, पत्नी की तो कोई इन्हें परवाह ही नहीं। जरूर भूल गए होंगे, मैं ही पंकज को फ़ोन कर कर याद करा देती हूँ। सोचकर सुनीता ने पंकज को फ़ोन लगाया। फ़ोन स्विच ऑफ़ आ रहा था। सुनीता इनका भी अच्छा है, काम में व्यस्त हो जाते हैं तो फ़ोन भी स्विच ऑफ़ कर देते हैं। सुनीता अपने मन में ही कह जा रही थी और समय निकलता जा रहा था। अब तो रात के नौ बज चुके थे, लेकिन अभी भी पंकज घर नहीं आए और यह देखकर सुनीता परेशान हो जाती। अब तो ऑफ़िस से भी आने का वक्त हो गया है, फ़ोन भी नहीं रख रहा है, मैं क्या करूँ, कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है, कहीं कोई अनहोनी ना हो जाए और ना जाने क्या क्या सोच रही थी। थोड़ी देर में पंकज आ जाता तो सुनीता पंकज से गुस्से में कहती, मैंने आज तुमसे कहा था जल्दी घर आने के लिए, तो तुम और देर से घर आए हो और यह हाथ में क्या लिए हो, किसका बैग है यह? तब पंकज ने कहा, माँ का। तब सुनीता कहती, माँ का? पर कहाँ, पर कहाँ से आई, कहाँ गए थे तुम? पंकज ने कहा, रेलवे स्टेशन गया हुआ था, माँ का आज सुबह मेरे पास फ़ोन आ गया था, वह कह रही थी कि उन्हें तुमसे मिलने के लिए आना है, कल तुम्हारा जन्मदिन है ना, इसलिए तुम्हें जन्मदिन की शुभकामनाएँ देना चाहती थी। तुमसे मिलकर तो मैं उन्हें लेने के लिए रेलवे स्टेशन ही गया था, लेकिन ट्रेन आने में देर हो गई, इसलिए मुझे आने में भी टाइम लग गया और मोबाइल डिस्चार्ज हो गया था, जिसके कारण फ़ोन भी नहीं रखा पाया। पंकज सुनीता से कह रहा था। तभी सुनीता गुस्से में कहती, तुम चुप करो, तुम किससे पूछकर माँ को लेने के लिए गए थे, क्या मुझे नहीं बता सकते थे? और मैं कह देती हूँ तुमसे कि माँ को कल ही तुम गाँव छोड़कर आओगे, कोई ज़रूरत नहीं है उन्हें यहाँ पर रहने की। तुम्हें क्या पता, तुम तो ऑफिस चले जाते हो, देखना तो मुझे पड़ता है इन्हें, और तुम्हारी माँ के तो इतने नखरे हैं कि मैं सहन ही नहीं कर सकती। जन्मदिन की शुभकामनाएँ देनी थी तो फ़ोन पर ही दे सकते थे, यहाँ पर आने की क्या ज़रूरत थी? बस बहाना चाहिए बार बार यहाँ पर आने के। मैंने तुमसे अगली बार ही कह दिया था कि मैं बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं करूँगी कि माँ इस घर में आए और अपनी माँ को कल ही तुम छोड़कर आ जाना, पूरा मूड खराब कर दिया। तभी वहाँ माँ आती। सुनीता उन्हें देखकर आश्चर्य में पड़ जाती, क्योंकि वह पंकज की नहीं सुनीता की माँ थी। सुनीता अपनी माँ के गले रखकर कहती, माँ तुमने मुझे बताया क्यों नहीं कि तुम आने वाली हो, और पंकज तुम्हें भी तो बताना चाहिए था कि तुम्हारी नहीं मेरी माँ आई हुई है, फालतू में मेरा मूड खराब कर दिया। और मेरे जन्मदिन पर इससे अच्छा तोहफा क्या होगा कि मेरी माँ मेरे पास होंगी। माँ आपको मेरा जन्मदिन नहीं याद था? याद आपको क्यों नहीं होगा मेरा जन्मदिन याद? और वैसे भी मैं ऐसा सोच भी कैसे सकती हूँ कि मेरी सासू माँ को मेरा जन्मदिन याद होगा। यह सब कुछ पंकज देख रहा था और उसे सुनीता की इन बातों पर अब गुस्सा भी आ रहा था, लेकिन वह सुनीता से कुछ कहता उसके पहले ही सुनीता की माँ ने कहा, बेटी मैंने कभी तुझसे ऐसी उम्मीद नहीं की थी, मैं यहाँ पर आई हूँ इसलिए तू खुश है, लेकिन तेरी सास यहाँ पर आएँगी तो तुझे दुख होगा, आखिर क्यों? यदि मैं तुझसे मिलने आ सकती हूँ, अपने दामाद से मिलने आ सकती हूँ, तो क्या तेरी सास को अधिकार नहीं कि वह अपने बहू और बेटे से मिलने आए? तेरे सास ससुर तुम्हारे साथ नहीं रहेंगे तो किसके साथ रहेंगे? यदि तेरे भैया भाभी भी मुझसे कहते कि आप यहाँ पर नहीं रह सकती तो मैं कहाँ जाऊँगी? और पंकज से कहती हैं, दामाद जी कर आप मेरे जाने के रिजर्वेशन करा देना। तब सुनीता कहती है, माँ अभी तो आई हैं आप, आपको पूरा एक दिन नहीं हुआ और आप जाने की बात कर रही हैं। तब सुनीता की माँ ने कहा, बेटी सोचा तो मैंने भी था कि मैं कुछ दिन अपनी बेटी के साथ रहूँगी तो अच्छा रखेगा, लेकिन अब मैं इस घर में नहीं रह सकती। जिस घर में तू अपने पति के माता पिता को रुकने नहीं दे सकती, उस घर में मैं भी नहीं रुक सकती। मैंने कभी नहीं सोचा था कि मेरी बेटी ऐसी होगी। कितने अच्छे हैं तेरे सास ससुर, लेकिन फिर भी तू उनका अनादर कर रही है। आज तेरी बातें सुनकर मेरा सिर शर्म से नीचे झुक गया। मैंने तुझे कभी नहीं सिखाया था बेटी की अपने सास ससुर की इज्जत मत करना। यही सब सुनकर सुनीता को बहुत दुख होता और वही अपनी माँ से माफ़ी मांगती। तब सुनीता की माँ कहती, माफ़ी तू अपनी सास से मांग लेना और दामाद जी से भी। तुझे तो भगवान का शुक्रिया करना चाहिए कि तुझे इतने अच्छे पति मिले
जो तेरे माँ बाप और अपने माँ बाप में कोई अंतर नहीं समझता। मेरे फ़ोन करने पर वह मुझे लेने के लिए आ गए, तेरी तरह गुस्सा नहीं दिखाया। और इन्हें मैंने ही मना किया था कि तुझे कुछ भी ना बताएँ, तुझे सरप्राइज़ देना चाहती थी, पर यहाँ पर आकर तो मैं ही सरप्राइज़ हो गई।
उम्मीद करती हूँ दोस्तों आज की ये कहानी आप सभी को बहुत पसंद आई होगी। यदि कहानी पसंद आई है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और हाँ, कहानी को अपनों के साथ शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलें। Thanks for watching.